नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan Samadhan में। मैं हूं ज्योति। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले।
आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जिन जातकों की राशि वृश्चिक होती है, यानी कि वृश्चिक राशि के सभी जातकों के लिए आने वाला वर्ष कैसा रहेगा, साल 2024 में इन लोगों को कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी, इनका करियर कैसा रहेगा, व्यापार कैसा रहेगा, कारोबार के सिलसिले में इस वर्ष विदेश यात्रा होगी या नहीं, स्टूडेंट्स की शिक्षा कैसी रहेगी, धन लाभ इस वर्ष कितना होगा, खर्चे बढ़ेंगे या नहीं। वहीं दोस्तों, इस वर्ष आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, प्रेम जीवन में इस वर्ष कौन से ऐसे बदलाव होंगे जिससे जो सिंगल जातक हैं क्या इस वर्ष वह मिंगल होंगे या नहीं, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, रिलेशनशिप में रह रहे जातक जो किसी को पसंद करते हैं क्या इस वर्ष उनकी लव मैरिज होगी या नहीं, जिनका पार्टनर उनसे दूर चला गया था पिछले वर्ष क्या इस वर्ष वह लौट कर आएगा या नहीं, लव लाइफ कैसी रहेगी, इन हेल्थ कैसी रहेगी, इन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, ग्रह नक्षत्रों के राशि परिवर्तन से साल 2024 में वृश्चिक राशि वालों को बहुत से बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। कुछ जातकों को इस वर्ष वृश्चिक राशि वालों को शुभ स्थितियां देखने को मिलेंगी। आपकी राशि के लिए ये वर्ष कैसा रहेगा बताते हैं आपको। वृश्चिक राशि वालों की अगर बात करें तो ये अपने काम के प्रति काफ़ी ज़्यादा प्रतिबंध किस्म के होते हैं। दोस्ती के मामले में काफ़ी बेहतर होते हैं, लेकिन दोस्तों इनके स्वभाव में थोड़ा सा जुनून होता है और क्रूर भी होता है, अहंकार भी होता है। ऐसे में दोस्तों इन्हीं के साथ जब हम दोस्ती करते हैं तो थोड़ी सी सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। हालांकि दोस्तों ये लोग अपने करीबी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा सहयोगी होते हैं। वृश्चिक राशि को जल तत्व की राशि माना जाता है। इनका प्रेम संबंध बहुत खास होता है। इन्हें प्रेम के बदले प्रेम की ही इच्छा होती है। साल 2024 आपके लिए कैसा रहेगा बताएंगे इस वीडियो में। साल की 10 बड़ी भविष्यवाणियाँ जो कि ग्रहों के राशि परिवर्तन के अनुसार होगी। तो चलिए आपको बताते हैं साल 2024 की बहुत बड़ी, यानी कि साल 2024 की वृश्चिक राशि के लिए पहली बड़ी भविष्यवाणी जो होगी। देवगुरु बृहस्पति वृश्चिक राशि के जातकों के लिए दूसरे और पंचम भाव के स्वामी होते हैं और साल की शुरुआत में देवगुरु बृहस्पति आपके छठवें भाव में मार्गी हो रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति के मार्गी होने से साल के चार महीने, शुरुआत के चार महीने में आपको अपनी नौकरी में अच्छा मान सम्मान प्राप्त होगा, करियर में नई दिशा मिलेगी। वृश्चिक राशि वालों को आपके शत्रु परास्त होंगे, आपकी सैलरी बढ़ सकती है। इसके अलावा विदेश यात्रा भी होगी और उन यात्राओं से आपको लाभ भी मिलेगा। कुल मिलाकर देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद साल 2024 में आपको मिलेगा और आपके जीवन को खुशियों से भरने का काम करेंगे देवगुरु बृहस्पति और आप बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न रहने वाले हैं जिनकी राशि वृश्चिक है। तो पहली बड़ी भविष्यवाणी की बात की हमने, अब आपको बताते हैं दूसरी बड़ी भविष्यवाणी।
नौ ग्रहों में सबसे धीमी ग्रह शनिदेव की है वृश्चिक राशि वालों। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए पूरे वर्ष चौथे भाव में गोचर करेंगे शनिदेव। पंच महापुरुष राजयोग में से एक शश नामक राजयोग का निर्माण करेंगे आपकी जन्म कुंडली में। शनिदेव के इस गोचर से वृश्चिक राशि के जातकों को बहुत ही ज़्यादा इस वर्ष अत्यधिक सफलता प्राप्त होगी। इस दौरान ना सिर्फ आप अपनी पैतृक संपत्ति को प्राप्त करेंगे और उससे लाभ प्राप्त करेंगे, बल्कि इस वर्ष आपको कार्यस्थल पर भी बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। खासतौर से अगर आप राजनीति से जुड़े हैं वृश्चिक राशि के जातक, तो उन्हें शनिदेव की कृपा से बहुत बेहतरीन सफलता प्राप्त होगी राजनीति में। तो शनिदेव की शुभ स्थितियां इस वर्ष आपकी जन्म कुंडली में बनेंगी। शश नाम का राजयोग निर्माण करेंगे। शनिदेव कर्म के फलदाता हैं, तो इस वर्ष आपके कर्म का फल आपको प्राप्त होगा। तो ये भी बहुत बड़ी गुड न्यूज़ रहेगी, खुशखबरी रहेगी, शनिदेव की कृपा आपको मिलेगी। अब बात करते हैं तीसरी बड़ी महाभविष्यवाणी की वृश्चिक राशि के लिए। ग्रहों के राजा सूर्य आपके दसम भाव के स्वामी हैं वृश्चिक राशि वालों, और 14 अप्रैल 2024 को सूर्यदेव अपनी उच्च राशि मेष में प्रवेश करेंगे और 12 वर्ष के बाद देवगुरु बृहस्पति के साथ छठवें भाव में युति करेंगे। जब जब छठे भाव में गुरु और सूर्य सूर्य की युति का निर्माण होगा तो आपके लिए एक विशेष राजयोग का निर्माण होगा। ऐसा राजयोग दोस्तों जिससे दोस्तों सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे जो जातक हैं उनको सफलता प्राप्त होगी। इंटरव्यू में भी इस वर्ष आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। प्रशासनिक सेवा में आपको नियुक्ति मिलेगी। इसके अलावा जो सरकार से जुड़कर काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट काम कर रहे हैं, उन लोगों को इस वर्ष अत्यधिक आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। जो टीचर हैं वृश्चिक राशि के जातक, उन्हें इस वर्ष अत्यधिक प्रसिद्धि प्राप्त होगी। इसके अलावा कर्म कांड करने वाले जातकों को देवगुरु बृहस्पति की कृपा और सूर्य देव की कृपा से अच्छा मान सम्मान प्राप्त होगा चौदह अप्रैल को बाद। तो सूर्य और गुरु की शुभ स्थितियां आपकी जन्म कुंडली में इस वर्ष बनेंगी। ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा वृश्चिक राशि वालों को। तो आपके लिए ये वर्ष बहुत ही खास हो जाएगा। अब बात करते हैं चौथी बड़ी भविष्यवाणी की, जो कि है वृश्चिक राशि के सभी जातकों के लिए। साल 2024 में एक बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। ये तब होगा राशि परिवर्तन जब देवगुरु बृहस्पति एक मई को आपके सप्तम भाव में गोचर करेंगे, यानी कि वृश्चिक वृषभ राशि में गोचर करेंगे वृश्चिक राशि वालों। इसके बाद पूरे साल वह इसी भाव में रहेंगे। तो गुरु का ये गोचर आपके लिए वृश्चिक राशि वालों किसी वरदान से कम नहीं होगा, क्योंकि बृहस्पति की सप्तम दृष्टि आपके प्रथम भाव पर होगी। आपके वैवाहिक जीवन में जितनी भी कठिनाइयाँ थी साल 2023 में, वह अब दूर हो जाएंगी। आपके व्यापार में वृद्धि होगी, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आप यकीन मानिए वृश्चिक राशि वालों, आपके परिवार और आपके समाज में आपको भरपूर मान सम्मान इस वर्ष प्राप्त होगा। तो बहुत बड़ी खुशखबरी इस वर्ष आपको प्राप्त होगी।
एक मई के बाद जब देवगुरु बृहस्पति की सप्तम दृष्टि आपके प्रथम भाव पर होगी तो खुशियाँ ही खुशियाँ प्राप्त होंगी लव लाइफ में, वैवाहिक जीवन में, व्यापार में, कॉन्फिडेंस में, समाज में भी आपको मान सम्मान प्राप्त होगा। चलिए अब आपको बताते हैं पांचवी बड़ी भविष्यवाणी जो कि वृश्चिक राशि वालों के लिए है। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए साल 2024 की शुरुआत में करियर के लिहाज से कुछ बड़े परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि शनि और बृहस्पति दोनों की दृष्टि का इस वर्ष संयुक्त प्रभाव आपके दसम भाव पर पड़ेगा, जो कि आपका कर्म का भाव है। तो ऐसे में आपको अपने ऑफिस में किसी बड़े प्रोजेक्ट को लीड करने के लिए कहा जा सकता है। इसके अलावा इस वर्ष आपको पदोन्नति भी प्राप्त होगी। अगर आप नौकरी बदलना चाहते हैं तो शनिदेव की कृपा से आपको एक अच्छी नौकरी की प्राप्ति होगी। देवगुरु बृहस्पति की दसम भाव पर दृष्टि साल की शुरुआती चार महीने में आपको आपके कार्यस्थान पर सुविधा प्रदान करेगी और आपके सभी काम आपके करियर के रिलेटेड इस वर्ष पूरे होंगे। तो ये समय भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा वृश्चिक राशि वालों। अब बात करते हैं छठी बड़ी भविष्यवाणी की साल 2024 की। ग्रहों के राशि परिवर्तन से, जी हाँ दोस्तों, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मंगल प्रथम भाव के स्वामी हैं और 15 मार्च को आपके चौथे भाव में शनि के साथ युति करेंगे। तेईस अप्रैल तक मंगल कुंभ राशि में ही विराजमान रहने वाले हैं। ऐसे में मंगल और शनि की चौथे भाव में युति आपके लिए थोड़ी सी कष्टकारी रह सकती है, क्योंकि दोनों ही इस समय पापी ग्रह होंगे। 15 मार्च से लेकर 23 अप्रैल तक का समय सावधानी पूर्वक रहेगा, कष्टकारी भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि इस समय कोई दुर्घटना हो जाए या आपके पैर में चोट लगने की इस समय संभावना होगी। तो कार्यस्थल पर भी आपको कुछ चीज़ों को लेकर आपके सीनियर्स नाराज़ हो सकते हैं। इस समय पर आपको विशेष तौर से अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, क्योंकि मंगल और शनि की दृष्टियां रहेंगी, कष्टकारी हैं, चौथे भाव में युति होगी। तो ऐसे में वाहन आदि चलाते समय भी सावधानी रखें और हेल्थ का भी ध्यान रखें। कार्यस्थल पर भी इस समय सीनियर्स आपका काम से असंतुष्ट नजर आ सकते हैं, तो ध्यान रखें, इस समय में थोड़ा सा सावधान रहें वृश्चिक राशि के जातक। अब बात करते हैं सातवीं बड़ी भविष्यवाणी की। वृश्चिक राशि वालों के लिए मायावी ग्रह कहे जाने वाले राहु पूरे 2024 में आपके पंचम भाव में रहेंगे। पंचम भाव शिक्षा का भाव है, शुभ स्थान होता है। ऐसे में दोस्तों यहाँ राहु का गोचर हो रहा है। राहु एक मायावी ग्रह है, कष्टकारी साबित होगा समय। राहु और शनि का संयुक्त प्रभाव आपके प्रथम भाव यानी कि लगन पर पड़ेगा। ऐसे में स्टूडेंट्स के लिए राहु का ये गोचर थोड़ी सी परेशानियां लाएगा। अध्ययन में, स्टडीज़ में बाधाएं आएंगी, सभी काम और शिक्षा में व्यवधान आएंगे। इसके अलावा प्रेम संबंधों के लिए भी इस वर्ष राहु का गोचर अनुकूल नहीं रहेगा। आपको सलाह दी जाती है दोस्तों कि राहु के इस, इस गोचर के दौरान अपने घर वालों की सहमति के बिना किसी भी प्रकार के बाहरी संबंधों में ना पड़ें।
अन्यथा इस वर्ष किसी स्त्री के कारण वृश्चिक राशि वालों आपकी बदनामी भी हो सकती है। तो राहु का ये मायावी गोचर आपके पंचम भाव पर रहेगा और आपको इस वर्ष धोखा भी मिलेगा प्रेम संबंधों में और आपकी बदनामी भी होगी। तो बाहरी संबंधों में ना पड़ें, वृश्चिक राशि के जातक सचेत रहें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं आठवीं बड़ी भविष्यवाणी की वृश्चिक राशि के लिए। भौतिक सुख सुविधा और प्रेम के कारक कहे जाने वाले शुक्र 31 मार्च को अपनी उच्च राशि मीन में प्रवेश करेंगे, अत्यधिक बलवान हो जाएंगे। शुक्र की युति मीन राशि में राहु से हो जाएगी और 24 अप्रैल तक शुक्र इसी भाव में यानी कि आपके पंचम भाव पर रहेंगे। राहु और शुक्र की पंचम भाव में युति होना इस समय में आपको स्वास्थ्य से संबंधित कुछ परेशानियां दे सकता है। इस समय आपको अपच से संबंधित परेशानियां होंगी। इस समय आपकी यौन इच्छा चरम पर रहेगी। लेकिन दोस्तों इस अवधि में हो सके तो अपने पार्टनर को और अपने प्रियतम को धोखा ना दें, अन्यथा दोस्तों इस वर्ष आपका ब्रेकअप भी हो सकता है। राहु और शुक्र की पंचम भाव में युति होना अलगाव का भी कारण बनने वाली है। तो हो सके तो बाहरी संबंधों से दूर रहें तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अब बात करेंगे दोस्तों वृश्चिक राशि के लिए नौवीं बड़ी भविष्यवाणी की। साल 2024 में दोस्तों राशि परिवर्तन होगा। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अगर बात करें नौवीं बड़ी भविष्यवाणी की तो रहस्य के कारक और अध्यात्म के कारक ग्रह केतु पूरे वर्ष कन्या राशि में रहेंगे, यानी कि आपके एकादश भाव में गोचर करेंगे। इस भाव में केतु का गोचर आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। केतु की कृपा से वृश्चिक राशि वालों के जातकों को अच्छा लाभ प्राप्त होगा। इस वर्ष आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, आपके लेखन में निखार आएगा। अगर सिनेमा जगत में काम कर रहे हैं वृश्चिक राशि के जातक तो उन लोगों को अच्छा मान सम्मान प्राप्त होगा, केतु का आशीर्वाद मिलेगा। जनसंचार से जुड़े लोगों को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। अगर आप रिसर्च से जुड़े हैं तो आपको अच्छी सफलताएं इस वर्ष प्राप्त होंगी। धार्मिक यात्राएं भी होंगी, उन यात्राओं पर साधु संतों से आपकी मुलाकात होगी। कुल मिलाकर केतु का गोचर आपके जीवन में पूरे वर्ष लाभ की वृद्धि करने वाला रहेगा। तो केतु का शुभ प्रभाव और बड़ी बहुत बड़ी खुशखबरियां लेकर आएगा। धन को लेकर धन की वृद्धि करवाएगा केतु। अब बात करते हैं दसवीं बड़ी भविष्यवाणी की साल 2024 में। साल 2024 अगर बात करें वृश्चिक राशि वालों के लिए आपके प्रेम संबंध के लिहाज से थोड़ा कठिन रह सकता है। पापी ग्रह राहु का गोचर आपके पंचम भाव में होने से आपके प्रेम के रिश्ते में गलत फहमियां बढ़ सकती हैं। वहीं प्रेम विवाह को लेकर भी आपके मन में कश्मकश बनी रहेगी। इस समय आप अपने परिवार वालों की इच्छा के खिलाफ जाकर कोई कदम ना उठाएं, अन्यथा आपका नुकसान हो सकता है। अगर वैवाहिक जीवन की बात करें, दाम्पत्य जीवन की बात करें तो मई के महीने के बाद देवगुरु बृहस्पति का सप्तम भाव में गोचर होगा। पति पत्नी के प्रेम की वृद्धि करने वाला होगा। वहीं दोस्तों, जो सिंगल जातक है, वृश्चिक राशि वाले अविवाहित हैं, जिनका विवाह नहीं हुआ, उनका भी दोस्तों विवाह तय हो सकता है। मई के बाद का समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। देवगुरु बृहस्पति का सप्तम भाव में गोचर होगा। अविवाहित जातकों का विवाह होगा। जो सिंगल हैं उन्हें भी दोस्तों इस वर्ष अच्छा हमसफ़र प्राप्त होगा और साल के अंत में आपकी शादी हो सकती है। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए साल 2024 खास रहेगा। बहुत बड़े बदलाव होंगे आपकी जन्म कुंडली में, ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। केतु की कृपा से और देवगुरु बृहस्पति की कृपा से इस वर्ष आपको धन लाभ बहुत ज़्यादा होगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, करियर चमकेगा, शिक्षा में कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ेगा स्टूडेंट्स को। वहीं दोस्तों इस वर्ष राहु का प्रभाव आपके प्रेम संबंधों में देखने को मिलेगा। प्रेम संबंधों में दोस्तों इस वर्ष सावधानियां बरतनी होंगी। अगर प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो परिवार वालों के विरुद्ध ना जाएं, इस वर्ष अच्छा रहेगा आपके लिए। इस वर्ष हो सके तो परिवार वालों की इच्छा का ध्यान रखें। वृश्चिक राशि के जातक अच्छा रहेगा। मई के बाद की स्थितियां अच्छी रहेंगी लव लाइफ को लेकर। दाम्पत्य जीवन भी इस वर्ष मधुर रहेगा। हेल्थ का इस वर्ष आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इस वर्ष विदेशी यात्राएं भी आपकी होंगी और उनसे आप खूब सारा धन अर्जित करेंगे। इस वर्ष आपको कोई बड़ा प्रोजेक्ट या कोई बड़ा काम मिल सकता है, जिससे इस वर्ष आपकी पदोन्नति होगी, प्रमोशन भी होगी। जो नौकरी बदलना चाहते हैं उनके लिए भी साल अच्छा रहेगा। एक नई और नौकरी आपको प्राप्त होगी। वैवाहिक जीवन की जो भी कठिनाइयाँ थी पिछले वर्ष, वे अब दूर हो जाएंगी। तो ये साल 2024 मैरिड जातकों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। न्यूली मैरिड कपल के लिए भी ये साल बहुत ही भाग्यशाली रहेगा। इस वर्ष आपका व्यापार भी बढ़ेगा, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और परिवार और समाज में इस वर्ष आपको भरपूर मान और सम्मान प्राप्त होगा। देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव की विशेष कृपा आपको मिलेगी और एक राजयोग का निर्माण होगा जो कि आपके लिए बेहद ही भाग्यशाली रहेगा। शश नामक राजयोग का निर्माण इस वर्ष आपकी जन्म कुंडली में होगा। पैतृक संपत्ति आपको प्राप्त होगी। अगर इच्छुक हैं तो आपको संपत्ति से लाभ भी प्राप्त होगा। जो पॉलिटिक्स में करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए भी साल 2024 बेहद खास रहेगा। शनिदेव की कृपा से आपको पॉलिटिक्स में अच्छा स्थान प्राप्त होगा, शानदार सफलता प्राप्त होगी। और कुल मिलाकर देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद आपके दाम्पत्य जीवन को खुशियों से भरने का काम भी करेगा और आप साल 2024 में प्रसन्न रहने वाले हैं जिनकी राशि वृश्चिक है। तो ये साल आपके लिए भाग्यशाली रहेगा।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई ये सभी जानकारी पसंद आई हो तो आप Gyan Samadhan चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।